नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश अडवाणी स्वास्तिक पिग फार्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज पाँच जुलाई को हमारा जो है वो जुलाई का ट्रेनिंग बैच वाइंड अप हुआ है। आज इस ट्रेनिंग बैच में लगभग चालीस प्रतिभागी यहां पर ट्रेनिंग लेने आए हैं और आज हम जानेंगे कि इनको हमारा ट्रेनिंग बैच कैसा लगा और इन्होंने क्या यहाँ से सीखा और क्या यहाँ पर इनको अनुभव रहे। और चलिए हम इनका रिव्यू करते हैं। नमस्कार, आपका शुभ नाम?
देवाशीष पति।
देवाशीष जी, कहाँ से हैं आप?
मैं कटक से हूँ, उड़ीसा से।
आ, उड़ीसा से हैं। आ, छोटे से शब्दों में पूछूं, आपको ट्रेनिंग सेशन कैसा लगा? बल्कि आप ढाई हज़ार किलोमीटर जो है वो गाड़ी चलाकर हमारे पास आने वाले थे।
हाँ हाँ, मैं आपका वीडियो देखा था तो आने का सोचा था, फिर निकलने से दो दिन पहले पता चला कि आप उड़ीसा आ रहे हैं, ट्रेनिंग कर रहे हैं, तो ट्रेनिंग हुआ। अभी जो था मतलब पाँच छः महीने से मैं अपना देख रहा था, यूट्यूब में देख रहा था, एक दो फार्म भी गया था, जैसे करो बाबू का फार्म भी आया था, तो मन में एक डर सा था कि यार इस लाइन में पहली बार है, हम ट्रांसपोर्टिंग लाइन से हैं, कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। मगर ट्रेनिंग के बाद ये अभी एक भरोसा आ गया कि सक्सेस होके ही दिखाएंगे हंड्रेड परसेंट।
आ, अभी आपने ट्रेनिंग लेने के बाद में क्या तय किया, आप फार्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या कर रहे हैं तो कितने पशुओं से कर रहे हैं?
नहीं, हम कर रहे हैं और हम अभी पचास से चालू करेंगे,
बहुत बहुत धन्यवाद। आप ओवरऑल जो है ट्रेनिंग को क्या रेटिंग देंगे दस में से?
दस में से दस ही देंगे।
धन्यवाद। नमस्कार, आपका शुभ नाम?
नमस्कार, जयदेव सिकदार।
कहाँ से हैं जयपुर जी?
एक्चुअली सर उड़ीसा का कोरापुट डिस्ट्रिक्ट जयपुर से।
जयपुर से हैं आप।
जयपुर
क्या काम करते हैं बेसिकली?
बेसिकली मेरा रेस्टोरेंट की बिजनेस है। वो
पिगरी में कैसे आना हुआ आपका?
एक्चुअली पिछले लॉकडाउन में एक्चुअली मेरा क्या था, घर में तीन चार महीना बैठे थे, तो होटल बंद था, उसको किराया देना पड़ता था, तो घर का किराया, बिल, बिजली बिल, तो इसी कुल मिला के गाड़ी का फाइनेंस था।
ठीक है।
तो मैं तीन महीना घर में बैठने के बाद मेरे को एक ऐसा तजुर्बा, कुछ अलग कुछ किया जाए, तो मैंने यूट्यूब पर सर्च करते सर्च करते बाद में दिखाई दी कि कुछ ये बिजनेस है बहुत अच्छा है, बहुत यूट्यूब देखा। तो उसके बाद मैंने देखने के बाद डिसाइड किया कि कुछ इसके बारे में नॉलेज नहीं लाया जाए। तो मैंने उड़ीसा में ढूंढा, उड़ीसा में किसके पास है, तो मैंने बहुत सारे वीडियो देखा, तो उड़ीसा में ऐसा कुछ खास नहीं लगा। फिर बाद में एक दिन आपका वीडियो, स्वस्तिक फार्म का वीडियो मेरे मोबाइल में आया, तो मैंने क्लिक किया उसको, तो मेरे देखने के बाद बहुत अच्छा लगा आपका बात करने का सहन और लोगों को समझाने का, लोगों से बात करने का, और बात करने से ये एहसास हुआ मेरे को जी कि नहीं ये बंदा कुछ है इसमें, और ये बात जो बोलता है उसमें से पता चलता है इंसान का एक्चुअली उनका दिल में क्या है, वो बोलना क्या चाहते हैं, कितना तजुर्बा है। तो मुझे ऐसा एहसास हुआ नहीं ये बंदा से बात करने से कुछ बन सकता है, तो चलो इनसे कुछ बात कर लेते। तो मैं इससे बात कर ली, फ़ोन करने के बाद मेरे को लगा ना कुछ मैं सही बंदा से बात की।
उसके बाद धीरे धीरे बात बढ़ती गई, फिर मैंने जगह भी ले ली, एक तीन एकड़ का जगह ली। उसके बाद तीन एकड़ जगह लेने के बाद दुकान खुल गया। दुकान खुलने के बाद मैं थोड़ा दुकान में बिजी हो गया। फिर ऐसा करते करते आठ महीना मेरा ऐसी बीत गई। फिर आपसे बात हुई, बात होने के बाद कंस्ट्रक्शन हुआ। कंस्ट्रक्शन होने के बाद अब मेरा पंद्रह दिन का कंस्ट्रक्शन बाकी है।
अभी आप कितने पशुओं से स्टार्ट कर रहे हैं?
मैं अभी तीस में इकतीस मेल और चार फीमेल से काम करना
बहुत बढ़िया। कब से स्टार्ट करना चाह रहे हैं?
अगस्त पंद्रह तक।
ओवरऑल आपको ये जो ट्रेनिंग सेशन हमारा कैसा लगा और आपने जितनी अपेक्षाएं की थी कि हम ट्रेनिंग लेने जाएंगे, तो वो आप थोड़ा सा उसका रिव्यू बताएं कि आप हमें दस में से क्या रेटिंग देंगे इस ट्रेनिंग को।
सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी मैं कि मेरे पहले जो मैं तजुर्बा थी मेरे दिल में कि ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, तो वो बात ट्रेनिंग लेने के बाद मेरे को टोटल फाइंड आउट हो गया। एक्चुअली हम जो सोचते तो वो ऐसा नहीं है, कुछ अलग तरीके से बिजनेस है। क्योंकि लोग बाहर का लोग क्या करते, सिस्टम से नहीं काम करते, तो सिस्टम से काम करने के नहीं की वजह से वो लोग फेल हो जाते। वही एक ही तजुर्बा, उन सिस्टम फॉलो नहीं करता। तो यहाँ पे आने के बाद मेरे को एक एहसास हुआ, नहीं सिस्टम पे जाने से ये काम को हंड्रेड परसेंट किया जा सकता है। तो वो तजुर्बा मेरे को पूरा हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो रहा है कि नहीं मैं कर सकता हूँ, अभी अभी मैं आगे जा सकता हूँ, इससे लिए मैं इन्वेस्ट भी कर सकता हूँ। मेरे को दिल में क्या होता है, इन्वेस्ट करना और काम करूँगा, ये दोनों में अलग फ़र्क होता है। इन्वेस्ट जेब से जब निकलता है तब एक एहसास होता है कि नहीं मैं पैसा सब लगा रहा हूँ, तो उसमें डर सब ऐसा, वो डर मेरे को अब नहीं है, मैं कर सकता हूँ इस बार।
बहुत बढ़िया। दस में से क्या रेटिंग देंगे ट्रेनिंग को?
दस में से दस ही रेटिंग है मेरे तरफ से।
धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.
शुक्रिया।
नमस्कार जी, आपका शुभ नाम?
सर मेरा नाम बलराम सिंह।
बलराम जी, आप कहाँ से हैं?
सर मैं उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट से बारीपदा सिटी से सिक्सटीन किलोमीटर दूर बोड़कुची हमारा विलेज से हूँ।
आ, आपको ट्रेनिंग कैसा लगा? ये आपके जो चार दिन है वो कैसे व्यतीत हुए? आपने क्या कुछ सीखा जो आपने यूट्यूब में देखा था या कुछ अलग मिला, बताइए आप।
ट्रेनिंग तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरे को आपके सिखाने का तरीका भी बहुत अच्छा लगा, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन तो हमने बहुत गेन किया, मेडिसिन हो या फिर जो भी हो, हमें सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया, ठीक है, और बहुत अच्छा लगा।
आ, क्या रेटिंग देना चाहेंगे दस में से आप कितने?
Out of ten.
धन्यवाद। हाँ जी, नमस्कार जी, अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम विजय कुमार महाना, Bhadrak इच्छापुर।
कैसा लगा आपको ट्रेनिंग?
ट्रेनिंग तो अच्छा लगा, लेकिन हम करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे, सेल आपका है, वो संदेश दिया तो ज़्यादा इंटरेस्ट मेरा हुआ। हम बोलेंगे उड़ीसा और लोगों को जो घुसरी चाष चषिबा आस।
इसका मतलब हिंदी में भी बता दीजिए प्लीज।
घुसरी पिगरी करो, वो ज़्यादा कमाई करो, यही है करीबा आस।
दूसरी चासो ये उड़िया भाषा में इनका संदेश है।
जी, ट्रेनिंग अच्छा लगा आपका।
कैसा लगा आपको
ट्रेनिंग तो हमने बहुत सारा यूट्यूब देखा, लेकिन प्रैक्टिकल और थ्योरी से आपका ट्रेनिंग बहुत अच्छा लगा हमको। यही तो मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट हो गया तो पिगरी फार्म करने के लिए, यही है हमारा।
ट्रेनिंग? बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार जी, आपका शुभ नाम?
विक्रम किशोर चौधरी।
आ, विक्रम जी, आप कहाँ से हैं?
मैं उड़ीसा से पारादीप से हूँ।
पारादीप से हैं। क्या काम करते हैं?
मैं इंजीनियर था, बीटेक सिविल का। अभी जॉब करता था, कोविड के लिए मैं जॉब छोड़ दिया।
ठीक है। आ, अभी आपको ट्रेनिंग कैसा लगा, आपको इसमें क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या चीज़ बुरी लगी, आप हमें बताएं प्लीज़।
ट्रेनिंग तो मुझे अच्छा लगा कि मैं मुझे तो आइडिया चाहिए था बेसिक नॉलेज का, वो मुझे लगा कि मुझे टेन टू टेन पा गया, अच्छा लगा।
अभी आप कितने पशुओं से स्टार्ट करने जा रहे हैं और कब कर रहे हैं?
मैं पाँच पैसे से स्टार्ट करूँगा, मैं अक्टूबर को स्टार्ट करूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। ट्रेनिंग आपको अच्छा लगा?
Very very good.
शुक्रिया। हाँ जी, thank you. आपका शुभ नाम?
नीलाद्री मोहंती,
महंती जी, आप कहाँ से हैं?
Jajpur town, Jajpur district, Odisha.
Orissa. Mohanty ji, आपको ट्रेनिंग कैसा लगा, थोड़ा दो शब्दों में बताइए प्लीज़।
ट्रेनिंग तो बहुत ही अच्छा है। ट्रेनिंग के लिए हंड्रेड परसेंट मिला है ट्रेनिंग में, और जो जानकारी नहीं थी वो भी मिला है बहुत ज़्यादा। हाँ,
आपने ट्रेनिंग लेने के बाद में क्या तय किया, आप कितने पशुओं से कर रहे हैं और आपको क्या फ्यूचर इसमें क्या दिख रहा है?
नहीं, फ्यूचर तो ब्राइट है, लेकिन मैं दस से शुरू करना चाहता हूँ।
बहुत बहुत बधाई। आपका यहाँ पर ट्रेनिंग लेना सार्थक हुआ
हाँ हाँ, हंड्रेड परसेंट।
जी, धन्यवाद। आपका शुभ नाम?
परशुराम तराई।
परशुराम जी, आप कहाँ से हैं?
मैं बारीपदा से, उड़ीसा का।
परशुराम जी, आपको ट्रेनिंग कैसा लगा और क्या आप फार्म कर रहे हैं, और कर रहे हैं तो कितने पशुओं से कर रहे हैं?
ट्रेनिंग मेरे को बहुत अच्छा लगा, तो अभी मैं थोड़ा कम बजट में शुरू करना चाहता हूँ।
हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
तो हाँ
ओवरऑल आप फार्म स्टार्ट कर रहे हैं, ट्रेनिंग लेने के बाद में आपने क्या तय किया?
जी, ट्रेनिंग हाँ, अभी अभी स्टार्ट कर रहे हैं।
अभी आप फार्म स्टार्ट कर रहे हैं, कैसा लगा आपको ट्रेनिंग?
ट्रेनिंग बहुत अच्छा लगा है।
धन्यवाद, बहुत बहुत। नमस्कार जी, आपका शुभ नाम?
नमस्कार, धानेश्वर मुर्मू।
मुर्मू जी, आप कहाँ से हैं?
हम बेसिकली Odisha बारीपदा से हैं।
बारीपदा से। क्या काम करते हैं?
सर अभी तो स्टूडेंट हूँ, एम बी ए स्टूडेंट।
ठीक है, एम बी ए, ओ बिजनेसमैन बनेंगे डेफिनेटली।
जी हाँ जी।
कितने पशुओं से स्टार्ट?
सर अभी तो फाइव प्रोसेस से स्टार्ट करते हैं।
ट्रेनिंग कैसा लगा? आपने तो एम बी ए किया है, बहुत कुछ आप जानते हैं।
हाँ जी, आपका ट्रेनिंग बहुत अच्छा है और आपका जो मोटिवेशन देते हैं ना, आपका स्पीच वो वो भी अच्छा, मतलब हम कैसे बयान सकते हैं, वो हम दिल में है, वो नहीं बयान सकते हैं ज़्यादा से।
ओवरऑल आप दस में से क्या रेटिंग देना चाहेंगे?
दस में सर Five nine point five.
बहुत नमस्कार जी, शुक्रिया, thank you. आपका शुभ नाम?
मेरा नाम शिरोमणि टुप्पू।
टोपो जी, आप कहाँ से हैं?
सर मैं सुंदरगढ़ उड़ीसा से हूँ।
आ, आपको ट्रेनिंग कैसा लगा? आपका यहाँ पर आना सार्थक हुआ? आप खुश हैं? और आप दस में से कितने अंक देना चाहेंगे?
नहीं सर, इन्हें यहाँ से आने मेरे लिए सार्थक है और बहुत अच्छा लगा था ट्रेनिंग।
आ, दस में से कितने अंक देना चाहेंगे हमारी ट्रेनिंग को?
दस में से दस।
बहुत बहुत नमस्कार जी, शुक्रिया। आपका शुभ नाम?
दुबराज माझी सर।
दुबराज जी, आप कहाँ से हैं?
मैं सुंदरगढ़ से हूँ सर।
सुंदर उड़ीसा से। क्या काम करते हैं दुबराज जी? ऑटो चलाते अभी आपको यहाँ पर ट्रेनिंग लेने आए, आपको चार दिन आप यहाँ पर स्टे किया, आपको कैसा लगा, किस प्रकार से महसूस हुआ?
जी सर। सर मेरे तो पहले से बहुत इच्छा था ये पिग फार्म में आने के लिए, लेकिन अभी मेरा आत्मविश्वास और बढ़ गया है सर।
बहुत अच्छी बात। ओवरऑल आप दस में से कितने अंक देना चाहेंगे ट्रेनिंग?
सर टेन में से टेन।
धन्यवाद जी। नमस्कार जी, आप अपना पहले परिचय दीजिए।
मैं हूं अविनाश प्रधान, मैं देवगढ़ से हूं, उड़ीसा से।
मेरा नाम है मिलन कुमार प्रधान, मैं देवगढ़ से उड़ीसा से हूँ।
आ, आपको ट्रेनिंग में कैसा लगा? आप दोनों भाई हैं, और किस प्रकार से आपको लगा, आप इसमें क्या फ्यूचर देख रहे हैं पिगरी में, और आपको यहाँ पर आना आपका सार्थक हुआ या नहीं, वो आप थोड़ा सा प्लीज़ हमें विवरण में बताएं।
ट्रेनिंग तो बहुत अच्छा था, इसमें हम लोग जो भी पहले नॉलेज लिए थे रिसर्च करके, उससे बेहतर नॉलेज मिला, डेप्थ में नॉलेज मिला, इन डेप्थ, जो कि बारीकी से आप लोगों ने हम लोगों को बहुत अच्छी तरफ से एक एक करके समझाया, ये अच्छा लगा। आगे देखते हैं।
हमको तो सर ऐसा लगा कि मतलब पहले सपने सा दुनिया से घूम रहे थे और हकीकत में आ गए, और हकीकत सपने से भी अच्छा लग रहा है। आपके साथ मिलके ये महसूस।
ये डेफिनेशन आपने बहुत शानदार दी है। भविष्य क्या देख रहे हैं, क्योंकि आप अभी यंग हैं, आपके सामने पूरा जीवन पड़ा है, तो आप अपना भविष्य कैसे देख रहे हैं इस काम में?
इस काम में अगर सही लगन और सही मेहनत से एक आदमी आगे आगे जाएगा तो बहुत आगे तक जाने का मौका है।
हमारा भी एक ही है कि मतलब हम जरूर जाएंगे।
आ, आप इसमें अपना भविष्य क्या देखते हैं, क्योंकि आप अभी यंग हैं, आपके सामने पूरा जीवन पड़ा है, तो आप क्या मानते हैं कि आपका भविष्य इसमें कैसा होना चाहिए?
अगर आदमी इस लाइन में सही मेहनत, सही लगन और सही जानकारी के साथ सही जानकारी आगे जाएगा तो बहुत आगे जा सकता है। इस
हमारा भी वही विचार है कि मतलब हम ये करके ज़रूर दिखाएंगे, जैसे कि आप हमारे साथ हो। अगर हम आप हमारे साथ हो तो हम चांद तक ही पहुंच जाएंगे, ये सच।
ये आपका बड़प्पन है, बड़प्पन है। ओवरऑल जो है वो जो हमारा ट्रेनिंग सेशन है उसको अगर हम एक रेटिंग में जो है वो देखें तो
इसमें तो पूछने की बात नहीं है, टेन आउट ऑफ
हमारा भी तो टेन आउट ऑफ टेन है। क्या
आपका आना सफल हुआ, आप खुश हैं?
खुश है, बहुत खुश है।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार जी, आपका शुभ नाम?
नमस्कार। निर्मल मरांडी।
निर्मल जी, कहाँ से हैं आप?
हम भी मैं बिहार से।
आ, क्या काम करते हैं?
अभी मैं तो स्टूडेंट हूँ, कंपटीशन का प्रिपरेशन कर रहा था।
ठीक है। कैसा लगा आपको पिगरी ट्रेनिंग? क्या आपको चीज़ें अच्छी लगी? किस प्रकार से जो क्लासेज में जो आपको सब्जेक्ट्स पढ़ाए गए, जो विषय पढ़ाए गए, उसके बारे में आप बताइए।
जी सर, मेरे को तो पहले मालूम नहीं थी पिगरी के बारे में। जब यहाँ आपके पास मैं आया तब जब क्लास अटेंड किए, मैंने सर्टिफाइड किया कि अट्ठानवे परसेंट यानी कि अपने आप में क्षमता आ गई।
अच्छी बात है। कुल मिलाकर ट्रेनिंग लेने के बाद में क्या आप खुद का भविष्य पिगरी में अच्छा देख रहे हैं?
जी बिल्कुल।
क्योंकि आप एक जो है स्टूडेंट हैं, तो आपको अभी चूज़ करना होगा कि मैं किस क्षेत्र में जाऊं, तो अभी आपने क्या चूज़ किया इस सब एनालाइजेशन के बाद में?
जी, मैं अभी तो फ़िलहाल चूज तो कर लिया, मैं पिगरी पर ही जाऊंगा।
ओवरऑल आप दस में से क्या रेटिंग देंगे?
दस में से दस सर।
आप कितने पशुओं से करना चाह रहे हैं?
धन्यवाद, शुक्रिया।
तीस फीमेल्स है सर।
तीस फीमेल, यानी कि बड़ा फार्म करने जा रहे हैं। तो आप अपना भविष्य क्या देखते हैं आप इसमें?
बढ़िया, मतलब फ्यूचर प्लानिंग ही है सर, भविष्य मतलब बढ़िया है।
ओवरऑल आप जो हमारा जो ट्रेनिंग सेशन है या हमारे जो क्लासेज है उसको आप क्या रेटिंग देना चाहेंगे? अगर हम दस में से रेटिंग लेना चाहें तो आप क्या देना चाहेंगे?
सर दस में से दस रेटिंग सर।
आपका आना सार्थक हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल।
नमस्कार जी, आपका शुभ नाम?
नमस्ते सर। सर मेरा नाम लक्ष्मण राम, गांव कमरपोस और जिला सुंदरगढ़, उड़ीसा से मैं हूँ।
लक्ष्मण जी, आप क्या काम करते हैं और आपने पिगरी क्यों चूज़ किया और आप इसमें क्या भविष्य देखते हैं?
सर <clears throat> मैं एक स्टूडेंट हूँ और सर अभी मेरे पढ़ाई भी थोड़ा प्रिपरेशन चल रही है। सर हम लोग का गांव में देसी वाला सुअर है, तो सर उसमें ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है उसमें, तो काफ़ी सर उसको जानकारी नहीं है, उसका केयर कैसे लेंगे, तो उसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। जो बच्चा देता है बड़ा होता है, तो जो जो सर्वाइवल ऑफ the fittest जैसे कहते हैं, जो बड़ा होता है, जो फिटेस्ट है उसे को ही हम करते हैं, बाकी सब तो मर जाते हैं। तो उसमें कुछ प्रॉफिटेबल नहीं हुआ, तो हमने सोचा कि क्यों ना कुछ अलग ट्राई करते हैं। तो हम लोग कुछ काफ़ी यूट्यूब में काफ़ी सारा मैंने वीडियो देखा, कई वीडियो देखा। उसके बाद मैंने कई तरह से वीडियो देख के बाद मैंने उदय सर का कॉन्टैक्ट नंबर मिला है, उन्हें मैंने कॉल किया, फिर उसका पूछा कि उन्होंने आप आपके फार्म का हमने रिफ़र किया, तो हमने आपको कनेक्ट किया और उसके बाद आ गए।
ओवरऑल ट्रेनिंग आपका सफल रहा?
जी सर, सार्थक रहा ऑलमोस्ट। Thank you आपको भी।
बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.
नमस्कार नमस्कार।
आपका शुभ नाम?
गंगाधर मुर्मू।
गंगाधर जी, आप कहाँ से हैं?
हम झाड़ग्राम डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल से आए हैं।
अच्छा, बंगाल से आए हैं। आ, कैसा लगा आपको ये ट्रेनिंग? किस प्रकार का आपका जो है वो तजुर्बा रहा पिछले चार दिनों का, आप प्लीज़ बताएं।
हम घर पे सोच कर के जो आया हम यहाँ पे, अरे वो ट्रेनिंग जो हम पाया और अलग अलग रहा लग रहा है मेरे को, ठीक है।
अच्छा लग रहा है। जी नमस्कार जी,
हाँ, अच्छा अच्छा लग रहा।
नमस्कार सर।
आपका शुभ नाम?
जितेंद्र कुमार।
जितेंद्र जी, आप कहाँ से?
हम लखीसराय डिस्ट्रिक्ट बिहार के रहने वाले हैं सर।
बिहार से हैं। जितेंद्र जी, आपको ट्रेनिंग सेशन कैसा लगा? आ, क्या क्या चीज़ें जो है वो अच्छी लगी?
जी, मैं काम करने से पहले चाहता था कि ट्रेनिंग लूँ, उसके बाद ही काम चालू करूँ। सो ट्रेनिंग बहुत बढ़िया गया मेरा।
आ,
मन में सवाल चल रहे थे वो सब सवाल ख़त्म।
अभी आप पिग फार्म करेंगे, इसमें कोई संदेह तो नहीं है?
नहीं सर, नहीं, नहीं से संकोच कर सकते हैं।
आपने बहुत सारी कुछ चीज़ें यूट्यूब से देखी थी और आप ट्रेनिंग में आए तो उसमें क्या अंतर मिला आपको?
अंतर मिला सर, यूट्यूब पर तो सिर्फ आमदनियाँ दिखाई जाती है, ट्रेनिंग के बारे में कुछ नहीं बताया जाता है। यहाँ क्या है कि ट्रेनिंग सबसे पहले जो है, कोई भी काम करने से पहले ट्रेनिंग ले लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। वो यहाँ पे सीखा कि काम करने से पहले कोई भी कोई शुरुआत हो, उससे पे काम करो, उससे पहले ट्रेनिंग ज़रूर लो।
आपका आना सफल हुआ?
जी बिल्कुल सफल।
धन्यवाद। तो दोस्तों, आपने देखा कि आ, कुछ प्रतिभागियों ने अपना जो है एक्सपीरियंस शेयर किया कि उनको हमारा जो है ट्रेनिंग कराने का तरीका कैसा लगा।
शुक्रिया, thank you.
दोस्तों, बहुत सारे कुछ ऐसे लोग थे जो कैमरा के सामने आकर जो है वो रिव्यू देना उनको उचित नहीं लगता था, क्योंकि वो अपना फेस सोशल मीडिया में नहीं ले जाना चाहते थे। तो उन्होंने रिव्यू जो है वो फेस टू फेस दिया और ट्रेनिंग सेशन हमारा बेहतरीन रहा। और आशा करते हैं इस वीडियो को आप खूब सारा शेयर करेंगे। और बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, अभिनंदन, शुक्रिया। जय हिंद।